Hello student, welcome back. मेरा नाम सुमंत है और आज हम बात करने वाले हैं Vegetative Propagation के दूसरे पार्ट का, जिसका नाम है artificial method of vegetative propagation. ये कुल मिला के हमारे सिलेबस में पांच तरह की आर्टिफिशियल मेथड्स को पढ़ना है। पहला मेथड है Cutting, दूसरा है Layering, तीसरा Grafting, फिर word grafting and at last micro propagation. चलिए इन्हें एक एक करके पढ़ना शुरू करते हैं। पहला Cutting, नाम से ही पता लग रहा है Cutting का मतलब हम किसी प्लांट के किसी पार्ट को काटेंगे और उसे हम प्लांट करेंगे। ये नर्सरीज में अक्सर किया जाता है। इसमें क्या करते हैं, हम कुछ केमिकल्स का यूज़ करते हैं जैसे इंडोल ब्यूट्रिक एसिड, इसके अलावा नेप्थलीन एसिटिक एसिड। ये रूट की ग्रोथ को तेज कर देते हैं। किसी भी पार्ट से, चाहे वो रूट हो, चाहे स्टेम हो, चाहे लीव्स हो, अगर ये केमिकल्स उनमें लगा दिया जाएगा तो बहुत जल्दी उनकी रूट्स आनी शुरू हो जाएंगी। ये आर्टिफिशियल मेथड है, यानी कि मैन मेड मेथड है। रूट Cutting, इसमें रूट Cutting में लेमन, ऑरेंज, ब्लैकबेरी, रेसबेरी, इन सब में रूट Cutting का मेथड इस्तेमाल किया जाता है। Cutting भी कई तरह की होती है, उसमें से एक दूसरा टाइप है stem cutting. Most common method, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल में आने वाला है स्टेम Cutting. आपने खुद ही देखा होगा गुलाब के फूल के लिए हम उसके स्टेम को यानी कलम को काट कर दूसरी जगह लगा देते हैं, जिससे कि एक नया गुलाब का पौधा बन जाता है। सेम तरीके से हम मैंगो, गुआवा, लीची, लेमन, रोज़ अभी आपको बताई है, शुगर केन, सिट्रस यानी कि नींबू के परिवार के, grapes, coffee, tea, bougainvillea, China rose, इन सब की स्टेम काट कर अगर हम कहीं और लगा दें तो उनके हमें नए प्लांट्स मिल जाएंगे। ये सारे के सारे क्लोन्स होंगे अपने पेरेंट्स की, बिल्कुल सिमिलर होंगे और साथ ही साथ ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टाइप होगा। इसे हम Vegetative Propagation के तहत रख। आप यहाँ पे एक डायग्राम देख रहे हैं जहाँ किसी गुलाब की स्टेम को काटा गया है। आपको एक करेक्ट मेथड साइड में दिख रहा होगा कि जो नोड है, जो बड है, उससे थोड़ा सा ऊपर रखा गया है। तो बड और नोड होना अच्छी बात है कलम में, क्योंकि उससे नई ब्रांचेस को ऑरिजिन होने में आसानी होती है। ठीक है, तो स्टेम Cutting के बाद आगे हम आते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पे Cutting में, जहां हम करते हैं लीफ Cutting. लीफ Cutting के लिए आपने हमेशा से एक डायपल है जिसे आपको याद रखना है, जिसे हम बोलते हैं ब्रायोफेलम, सेंसवीरिया यानी स्नेक प्लांट और बेगोनिया, इन सब में लीफ Cutting से काम हो जाएगा। लीफ के मार्जिन्स पे, ब्रायोफेलम की अगर बात करें, लीफ की मार्जिन्स पे एडवेंशियस बर्ड्स निकलते हैं और अगर ये एडवेंशियस बर्ड्स पेरेंट प्लांट से अलग हो जाएं और उन्हें उन्हें बो दिया जाए या ज़मीन को में गिर जाएं तो क्या होगा, एक नया पौधा ओरिजिन हो जाएगा। इसे हम लीफ Cutting कहते हैं।
तो लीफ के जरिए भी हो सकता है ये प्रोपगेशन। दूसरा मेथड हमारे पास है Layering, सॉइल लेयर। हम किसी प्लांट की ब्रांच को या किसी स्टेम को प्लांट्स की बॉडी के साथ, पेरेंट बॉडी के साथ जुड़ा तो रहता है, लेकिन उसे हम ज़मीन में कर देते हैं, ज़मीन में गाड़ देते हैं, जिससे कि उसमें रूट्स ग्रोथ हो जाए। तो इसे हम Layering कहते हैं। जो नई रूट्स ऑरिजिनेट होती हैं उन्हें हम लेयर्स कहते हैं। तो Layering भी कई टाइप्स की होती है। एक होती है माउंट या स्टूल Layering. इसमें जैसे कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, इसमें एक इंच ऊपर हम एक कट लगाते हैं और उसे फिर बाद में हम मिट्टी से ढेर सारी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र से कवर कर देते हैं। तो जहाँ पे हम कट लगाते हैं वहाँ से रूट्स ऑरिजिन होने लगती हैं। आप इस डायग्राम को देख सकते हैं एक बार, आप इस कट वाली जगह पे ढेर सारी रूट्स ऑरिजिन हो रही हैं। अब इन स्टेम्स को हम काट कर अलग अलग लगाएं तो क्या होगा, हमें नए नए प्लांट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। ये पेरेंट प्लांट से ढेर सारे ऑफ स्प्रिंग्स बन जाएंगे जो कि क्लोन्स होंगे, एग्जैक्टली जेनेटिकली और मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हो गए अपने पेरेंट्स से। तो ये माउंट या स्टूल Layering देखने को मिलती है। Apple, pear, quince, currant, gooseberry, jasmine, grape vine, strawberry, raspberry, cherry, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिनमें ये Layering का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल पे हम आते हैं। आप पिक्चर देख के ही समझ गए होंगे, इसे कहते हैं एयर Layering या गोटी। हम क्या करते हैं, अपने जो एक नाइफ की मदद से हम स्टेम पे एक कट लगाते हैं, स्लैंट कट, या हम कह सकते हैं उसके आसपास गर्डलिंग, पूरे सर्कुलर चारों तरफ से थोड़ी सी बार्क हटा देते हैं और उसी बार्क के बीच में हम टूथपिक फंसा देते हैं जिससे कि उनमें डिफरेंस रहे, वो आपस में जुड़े नहीं। अब उस जिस जगह हमने कट लगाया उस जगह हम मॉस और प्लास्टिक से उसे ढक देते हैं, लपेट देते हैं और उसे तब तक लपटे रहने देते हैं जब तक कि उसमें रूट्स आनी शुरू ना हो जाए। और जैसे ही उनमें रूट्स आने लगती हैं हम उन्हें हम पेरेंट प्लांट से काट कर सेपरेट अलग मिट्टी में लगा सकते हैं। इसे हम एयर Layering कहते हैं। एयर Layering हम उन प्लांट्स के साथ करते हैं जिनकी टहनियाँ, स्टेम्स काफ़ी स्ट्रांग होती हैं और वो नीचे झुकाई नहीं जा सकती। आपने अक्सर नर्सरी में देखा होगा कई जगह प्लांट्स पे कट होते हैं उन पे एक प्लास्टिक रैप लगा होता है, एक पाउच सा बना देते हैं उसके आसपास। इसे ही हम एयर Layering कहते हैं। रूट्स आएंगी तो उसके बाद उन रूट्स के आने के बाद हमने काट कर दूसरी जगह बो सकते हैं। एग्जाम्पल में है लीची, सिट्रस, गुआवा। नेक्स्ट एक नाम से पता लगा, टिप मतलब शिरा या छोर। किसी प्लांट की टिप जमीन में अगर हम गाड़ देते हैं तो पहले तो वो नीचे की तरफ ग्रो करती है, फिर उसके बाद वो ऊपर की तरफ ग्रो करने लगती है। तो इस तरीके से हम टिप Layering करते हैं। जो टिप होती है उस पर रूट्स डेवलप होने लगती हैं और उसके बाद हम पेरेंट बॉडी से उसे काट कर अलग कर सकते हैं। इसे हम टिप Layering कहते हैं। ब्लैकबेरी, स्ट्रॉबेरीज, ड्यू बेरी और रेसबेरी, ढेर सारी बेरीज हैं जिनमें उनमें हम इनका यूज़ कर सकते हैं। ट्रेंच Layering, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एग्जाम्पल कि पूरे के पूरे पेरेंट प्लांट को ज़मीन में गाड़ दिया है, अच्छे फर्टिलाइजर्स और कुछ केमिकल्स की मदद से उसे ढक दिया है। कुछ समय बाद जहाँ जहाँ नोड होंगे वहाँ वहाँ रूट्स की ग्रोथ होने लगेगी। इसे हम ट्रेंच Layering कहते हैं। वॉलनट और मलबरी प्लांट में इस तरह की Layering देखी जाती है। Mother plant is bent to the ground and buried, और उस पर क्या ग्रो करने लगती है? रूट्स ग्रो करने लगती हैं at the node of each stem. उनको हम काट कर बाद में पेरेंट्स की बॉडी से अलग कर कर एक नया प्लांट बना सकते हैं। इसे हम ट्रेंच Layering कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास टाइप है ग्राफ्टिंग। ग्राफ्ट मतलब आ, किसी चीज़ को इंसर्ट करना। तो ग्राफ्ट में हम किसी स्टेम पे एक कट लगाते हैं चाकू की मदद से, नाइफ की मदद से। ग्राफ्टिंग नाइफ आता है, उससे हम एक कट लगाते हैं और उस जगह पे दूसरे प्लांट को अटैच कर देते हैं और उसके ऊपर हम काफ़ी मॉस और ग्राफ्टिंग बैग्स लगाकर ढक देते हैं, उसे बंद रहने देते हैं कुछ समय तक। कहते हैं mango, apples, orange, watermelon, pear, citrus, guava, rubber plant, plum, peach, pine और ढेर सारे ऑर्नामेंटल यानी सजावटी पौधों में इसका इस्तेमाल होता है। प्लांट का जो ऊपर वाला हिस्सा है जहाँ पत्तियाँ होती हैं उसे हम सियोन कहते हैं और प्लांट के रूट वाले हिस्से को हम स्टॉक कहते हैं। तो इनके बीच में बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको ग्राफ्टिंग के मिल जाएंगे। ग्राफ्टिंग में आप नीचे डायग्राम में देख सकते हैं कई तरह के कट लगाए जाते हैं। तो बहुत सारे नाम दिए गए हैं अकॉर्डिंग टू their cut, इसे हम ग्राफ्टिंग बोलते हैं। अगला है बड ग्राफ्टिंग। बड ग्राफ्टिंग भी बिल्कुल ग्राफ्टिंग की तरह ही है। कि किसी प्लांट के बड को हम किसी दूसरे प्लांट के स्टेम में इंसर्ट कर दें, कट मारकर उसमें फंसा देते हैं। आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये डायग्राम में फंसा हुआ बड है, उसको हम किसी दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करवा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर रोजेस, एप्पल, पीचेस में ये काम किया जाता है। और इस बर्ड की जब ग्रोथ होने लगेगी तो हम उसे काट कर उस स्टेम को जहाँ से बर्ड ग्रोथ हो रही है उस पूरे हिस्से को काट कर हम उसे ज़मीन में बो सकते हैं। तो इससे हमें एक नया प्लांट मिल जाएगा। इसे हम बर्ड ग्राफ्टिंग कहते हैं। हमारा लास्ट टाइप है Micropropagation. Micropropagation को हम Tissue Culture भी कहते हैं। Tissue Culture क्यों किया जाता है, पहली बात तो ये क्लियरली बता दें, Tissue Culture में हमें जो ऑफ स्प्रिंग्स मिलते हैं, संतान मिलते हैं, वो वायरस फ्री होते हैं, उन्हें कोई बीमारी नहीं होती है और वो होमोजाइगस डायप्लॉइड्स होते हैं। होमोजाइगस का मतलब सेम, उनके क्रोमोसोम्स में सेम एलिल्स होंगे। उनके क्रोमोसोम जैसे एक्स एक्स होता है तो वो एक्स एक्स सेम है। फीमेल्स में कंडीशन कैसे होती है, X X homozygous condition. Example के तौर पे आपको बता रहा हूँ, जैसे फीमेल में एक्स एक्स होता है तो मेल में क्या होता है, एक्स वाई, हेट्रोजाइगस कंडीशन। ये आप जेनेटिक्स में टेंथ क्लास में आपको पढ़ाया गया था। तो होमोजाइगस कंडीशन डेवलप होती है। कॉमर्शियल स्केल पे इस्तेमाल किया जाता है। बहुत फास्ट मेथड है मल्टीप्लिकेशन किसका, प्लांट्स का करने में। ऑर्किड, कार्नेशन, क्राइसेंथेमम और ढेर सारे सजावटी पौधों में इसका इस्तेमाल होता है।
इस प्रोसेस को हम किसी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को, न्यू ग्रोइंग टिश्यू को हम काटते हैं, कट करते हैं। ज़्यादातर ये शूट टिप होता है, तो इस टिप को हम काट कर एक मीडियम होता है एगर, उसमें न्यूट्रिएंट बहुत सारे होते हैं, दो हार्मोन का मिक्सचर होता है बेसिकली, साइटॉक्सिन, साइटोकाइनिन ऑक्सिन के हार्मोन्स, ढेर सारे मिनरल्स उस न्यूट्रिएंट मीडियम में होते हैं, उसी में हम उस प्लांट की टिप को काट कर रख देते हैं। कुछ समय बाद प्लांट की प्लांटलेट्स आने लगते हैं, इसे हम कैलस बोलते हैं, और इसी कैलस के टुकड़ों को काट काट कर हम अलग-अलग, अ, खाद वाली जो मिट्टी होती है उसमें प्लांट करते हैं। तो इस तरीके से जब ढेर सारे प्लांट्स हमारे पास हो जाते हैं और जब ये थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो इन प्लांट्स को हम वापस सॉइल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। इस तरीके से हमने एक ही प्लांट के टिश्यू को, जिसे हम Tissue Culture भी देते, इसीलिए कहते हैं Tissue Culture क्योंकि प्लांट्स के कुछ टिश्यूज़ को हमने ढेर सारे प्लांट्स में बदल दिया। ये आधुनिक टेक्निक है और इससे प्लांट्स का मल्टीप्लिकेशन काफ़ी फास्ट होता है। नर्सरीज वगैरह में इसी का प्रयोग किया जाता है, तो इसे हम Micropropagation बोलते हैं। Thank you. आज हमारा यहीं तक, और नेक्स्ट डे से हम स्टार्ट करने वाले हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन।